आज बच्चों आपको प्रयोगशाला में एथिल एमीन बनाने की विधि बताएंगे। तो इससे पहले बच्चों प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। और बच्चों जिस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए उसे कमेंट बॉक्स पर लिखें, सर इस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, मैं उस टॉपिक पे वीडियो बनाऊंगा। चलिए बिना देर किए हुए स्टार्ट करते हैं एथिल एमीन बनाने की विधि। तो चलिए बच्चों बिना देर के हुए स्टार्ट करते हैं कि प्रयोगशाला में एथिल एमीन बनाने की विधि देखते हैं क्या है। प्रयोगशाला में एथिल एमीन बनाने की विधि देखो बच्चों, ये यहाँ पे दिया हुआ है कि प्रोपियोनेमाइड पर ब्रोमीन तथा कास्टिक पोटास विलयन अधिक, मतलब ये थोड़ा सा अधिक होना चाहिए, की क्रिया कराने से एथिल एमीन बनती है। इसकी क्रिया करा दोगे तो आप एथिल एमीन बनेगी, जिसका सूत्र होता है C two H five N H two, जो कि ये लिखा है, एथिल एमीन बनती है। यह क्रिया हाफमैन, हाफमैन ब्रोमाइड अभिक्रिया भी है। इसको जो है कभी कभी आ जाता है कि हाफमैन ब्रोमाइड अभिक्रिया क्या है, तो एथिल एमीन बनाने की विधि है, वही है। और यह निम्न पदों में पूर्ण होती है। बच्चों ये काफ़ी निम्न ज़्यादा पदों में पूर्ण होती है। जैसे यहाँ पे देखिए आप C two H five C O N H two plus B R two equal to C two H five C O N H B R plus B R. इसका नाम है आपको ब्रोमोप्रोपियोनोमाइड, propionamide C two H five C O N H B R. Second number देखिए C two H five C O N H B R की क्रिया जब ब्रोमोप्रोपेनाइड की क्रिया के ओ एस से करा देंगे, जलीय को, जलीय को एस करा देंगे, तो यहाँ पे आपको प्राप्त होगा C two H five N C H O ethyl isocyanide gas प्राप्त, वो एथिल आइसोसाइनाइड प्राप्त होगा, जिसकी क्रिया फिर टू के ओ एस से कराने पर एथिल एमीन प्राप्त होगा। ये देखिए यहाँ पे C two H five N H two. अब बच्चों देखते हैं कि एथिल एमीन बनाने की विधि क्या है, इसको देखते हैं। तो बच्चों एथिल एमीन बनाने की विधि देखते हैं। ये देखिए बच्चों यहाँ पे है, ये विधि है। तो जो विधि को देखते हैं तो इसमें ये है कि, कि बच्चों एक गोल पेंदी के फ्लास्क में, जैसा कि आप देख रहे हैं ये गोल पेंदी का फ्लास्क है, एक गोल पेंदी के फ्लास्क में 20 ग्राम प्रोपिल आइसोसाइनाइड तथा प्रोपिएनोमाइड तथा 18 मिली एम एल ब्रोमीन लेकर ठंडा करते हैं। ये जो इसमें है ब्रोमीन को लेकर ठंडा करते हैं और फिर इसको 10% के ओ एच का 200 एम एल जलीय विलयन मिलाते हैं। इसी में बच्चों 10% के ओ एच और 200 एम एल जलीय विलयन मिला देते हैं, के ओ एच का 10% जलीय विलयन मिला देते हैं। मिश्रण को तब तक हिलाते रहते हैं और इसको ये देखिए जल उष्मक है, इसको ऐसे हिलाते रहते हैं, ऐसे ऐसे करते रहते हैं, हिलाते रहते हैं, हिलाते रहते हैं जब तक कि प्रोपिल ब्रोमो प्रोपिल जब तक कि ब्रोमोप्रोपियोनेमाइड के कारण पीला रंग का विलयन ना बन जाए। जब तक उसको घुमाते तब तक कि प्रोपियोनाइड का विलयन पीले रंग का ना बन जाए।
अब इसमें जब वो बन जाता है पीले रंग का, तो अब इसमें पचास परसेंट के ओ एच और अब इसमें पचास परसेंट के ओ एच का सौ मिली विलयन पृथक कर पृथककारी की से डालकर जल ऊष्मक पर साठ से सत्तर डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करते हैं, जिससे विलयन रंगहीन हो जाता है। ये दिखाई नहीं देता, रंगहीन हो जाता है। तत्पश्चात फ्लास्क के द्रव का आसवन करते हैं, जिसे ये देखिए यहाँ पे देखिए बच्चों, यहाँ पे आसवन वगैरह होता है। ये देखिए जल जाता है, ब्रोमाइड एथिल ब्रोमाइड, ये कीप लगी, ये के ओ एच ऊपर से गिरता है, ये थर्मामीटर लगा हुआ है। तो आसवन करते हैं जिससे एथिल एमीन गैस बनती है, जो ग्राही में रखे तनु एच सी एल से क्रिया करके एथिल एमीन हाइड्रोक्लोराइड का विलयन देती है। ये देखिए एथिल एमीन हाइड्रोक्लोराइड का विलयन, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बोलते हैं एथिल एमीन गैस निकलती है तब कौन किसका विलयन देती है, एच सी एल से क्रिया करके किसका विलयन देती है, तो एथिल एमीन हाइड्रोक्लोराइड का विलयन देती है। इसे तनु के ओ एच विलयन की क्रिया कराकर एथिल एमीन प्राप्त कर ली जाती है। एथिल एमीन प्राप्त कर लीजिए। जैसे कि बच्चों आप चित्र देख रहे हैं, ये फ्लाक्स है, ये के ओ एच गिर रहा है, ये देखिए यहाँ पे तनु एथिल एमीन प्राप्त हो रही है ठंडे जल में। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अब इसको लिख लीजिए। तो प्लीज़ बच्चों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करना ना भूलें। और बच्चों जिस वीडियो में जिस तरह की वीडियो आपको चाहिए उस तरह उस तरह की मुझको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि हाँ सर इस तरह की वीडियो चाहिए, मैं उस तरह की वीडियो बनाऊंगा। काफ़ी बच्चों की डिमांड है कि अगला वीडियो फिर आए केमिस्ट्री में, तो ठीक बच्चों मैं आपकी इंटर की तैयारी भी करवा रहा हूँ। तो ठीक बच्चों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। बच्चों मैं सिर्फ आपके लिए काम कर रहा हूँ, सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। Thank you बच्चों।